Hello everyone, my name is Shahbaz Ali, welcome to my channel. आज इस वीडियो में one word answer करेंगे जो हम पहले topic पढ़ा चुके हैं आप लोगों को। आज इस tools के बारे में पढ़ेंगे, राइट। जो भी tools के बारे में पढ़ाया हूँ आज उसका one word answer करेंगे। इससे आपको एग्जाम में बहुत बेनिफिट मिलने वाली है। I am dead sure about that, right. जो भी इस क्वेश्चन में बता रहा हूँ आप प्लीज़ इसे ज़रूर पूरा याद कर लेना, डेफिनेटली इससे क्वेश्चन ज़रूर आएगा, आपको बहुत हेल्प मिलेगी। चलिए स्टार्ट करते हैं from the first question. Okay, first question is name a device which is used to hold the material rigidly. मतलब ऐसा कौन सा डिवाइस है जिसको हम यूज करते हैं क्या करने के लिए, मटेरियल को पकड़ने के लिए। इसका राइट आंसर है वाइस, राइट। वाइस का यूज़ करते हैं हम लोग मटेरियल को होल्ड करने के लिए, ठीक है। Second question, how many types of vice. Vice का कितना टाइप्स होता है फ्रेंड्स? वाइस का तीन टाइप्स होता है, राइट। वाइस का कितना टाइप्स होता है? वाइस का तीन टाइप्स होता है। First one is bench vice, second is machine vice and third is hand vice, right. चलिए थर्ड क्वेश्चन क्या है, how many types of bench vice. Bench vice के कितने टाइप्स होते हैं उनके नाम बताइए। तो फ्रेंड्स आपको ऐसा ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, अगर आपको ये सारा चीज़ पता होगी तभी आप हर आंसर, हर क्वेश्चन का जवाब दे पाएंगे, राइट। अगर आपको ये वीडियो नहीं देखे हो इससे पहले जो भी मैं पढ़ा रहा हूँ अभी वन वर्ड, तो आप प्लीज़ मैं बेल आइकन में दे दूँगा, वहाँ से आप जाके देख लेना, जो बहुत बेनिफिट होगी आपके लिए, ठीक है। बेंच वाइज कितने टाइप्स के हैं फ्रेंड्स? बेंच वाइज हमारे तीन टाइप्स के हैं। सबसे पहले कौन क्या आती है, पैरेलल जा वाइज, जहाँ पर दोनों जा क्या होते हैं, पैरेलल होते हैं। Pipe vice, pipe vice, third is leg vice. Okay, fourth question, which material is used to make sliding and fixed jaw. जो हमारा वाइस होते हैं, राइट, एक हमारे क्या होते हैं, फिक्स्ड होते हैं जो मूव नहीं करते, एक हमारे क्या होता है, स्लाइड करते हैं जो मूव करते हैं आगे पीछे, उसको हम आगे पीछे करके क्या करते हैं, बीच में कोई कंपोनेंट को होल्ड करते हैं। तो ये जो दोनों फिक्स्ड और या फिर स्लाइडिंग जो जा होते हैं वो किस मटेरियल के बनते हैं फ्रेंड्स, कास्ट आयरन के बनते हैं, राइट, कास्ट आयरन के बनते हैं। अब ये कास्ट आयरन में कार्बन का कंटेंट कितना होता है ये भी कभी कभी पूछ लेता है, तो जनरली one point seven, one point seven percent से ज़्यादा ही होता है कार्बन का percent, right. Fifth question, what is the other name of pipe vice. Pipe vice का दूसरा नाम क्या होता है? तो इसका आंसर है वी जा वाइस, राइट, इंपॉर्टेंट है, वी जा vice. Okay, six question, which vice is use to hold the tubes and pipe. इसका मतलब क्या है, कौन सा वाइस को यूज़ करते हैं हम लोग एक ट्यूब्स को या फिर एक पाइप को होल्ड करने में, राइट। तो फ्रेंड्स इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा पाइप वाइस। पाइप वाइस का यूज़ करते हैं हम लोग पाइप को होल्ड करने के लिए। Okay, seventh question, which vice is use to hold wire. कौन सी वाइस को यूज़ करते हैं हम लोग एक वायर को पकड़ने में? आंसर क्या है? Pin vice, right. Pin vice is use to hold a wire. Eight question, what two factor consider knowing the size of the vice. मतलब कौन सा दो फैक्टर है जहां पर हम वाइस का साइज से साइज को डिटरमाइन करेंगे, right. First one is width of jaw and second is maximum opening of vice. इसका मतलब क्या होता है, जो हमारा जा होता है ना फ्रेंड्स, जा तो एक होता है फिक्स जा, एक होता है मूवेबल जा, राइट। अब ये जा का जो विड्थ होगा, एक तो ये कंसिडर करेंगे, दूसरा हमारा ये दोनों जा का बीच का खुलता कितना, ये ओपन कितना करेगा, इसको बोलते हैं मैक्सिमम ओपनिंग ऑफ जाइस। तो ये दो फैक्टर्स होते हैं जहां पर हम वाइस का साइज को कंसिडर करते हैं, right. Ninth question, how many types of hammer, name them. Hammer के कितने टाइप्स होते हैं उनका बताइए। तो हैमर्स का तीन टाइप होते हैं, राइट। hammer का तीन टाइप्स होते हैं। First one is hand hammer, second is sledge hammer and third is soft hammer. Okay, tenth question, according to what factors hammer can be classified. कौन सा दो फैक्टर्स है जहां पर हम hammer को क्लासीफाई कर सकते हैं। hammer को क्लासीफाई करने का मतलब कितने टाइप्स का हम बता सकते हैं, वो कौन सा दो फैक्टर्स होगा। सबसे पहले हम hammer का weight, first one is hammer का वेट होना चाहिए, दूसरा शेप होगा किसका, पेन का, जो इस टाइप का बने रहता है, इसको बोलते हैं पेन, राइट। इस टाइप का रहता है हमारा hammer. ये नीचे वाला हमारा सरफेस क्या होता है, फ्लैट होता है, ऊपर से क्या होता है, एक कर्व टाइप में शेप रहता है, इसी को हम बोलते हैं पेन। तो एक तो हमारा वेट हो गया, दूसरा क्या हो गया, इस पेन का शेप कैसा होगा, right. Eleventh question, weight of sledge hammer varies from. जो hammer sledge hammer है वो कितना वेरी करता है, सेवन टू फोर्टीन पाउंड्स। ये भी क्वेश्चन आ सकते हैं, कौन से hammer का वेट कितना होना चाहिए। तो you have to answer all this things. So अभी मैं एक सैंपल लिया हूँ, इसी सैंपल से लेके आप और भी याद कर सकते हो कि और भी hammer का वेट कितना होना चाहिए, राइट। तो sledge hammer का जो है वेट है वो वेरी करता है seven to fourteen pounds. Okay, Twelfth question, which material is use to make a chisel? Chisel बनाने में कौन सा मटेरियल को यूज़ करते हैं हम लोग? High carbon steel. Understood? Thirteen question, what is the forging angle of a chisel at the tip? मतलब जो chisel होता है, chisel का जो टिप होता है, राइट, ये जो फोर्जिंग एंगल होता है ये कितना होता है? फोर्जिंग एंगल वेरी करता है 25 degree to 30 degree, right? 25 degree to 30 degree is the forging angle of a chisel. Fourteen question, according to what factors chisel can be classified? कौन से दो फैक्टर है जहां पर हम chisel को क्लासीफाई कर सकते हैं? तो first one is shape and second is width of their cutting edge, right? तो फ्रेंड्स ये जो है, जि-, जितने मैं बता रहा हूँ कि chisel का क्या, अ, दो फैक्टर्स होगा, hammer का क्या दो फैक्टर्स होगा, ये क्वेश्चन पूछते हैं, पूछे जाते हैं। तो you have to answer all the question, you have to know each and everything. First one is shape and second is width of their cutting edge, ठीक है। Fifteen question, which type of chisel is use to cut square bottom keyways? मतलब कौन सा chisel, अब देखो टाइप्स होता है chisel का, ठीक है, कौन सा टाइप chisel हम यूज़ करते हैं क्या कट करने के लिए? एक स्क्वायर बॉटम कीवेज बनाने के लिए होता है। स्क्वायर बॉटम कीवे बनाने के लिए कौन सा chisel का यूज़ करते हैं, कौन सी टाइप का chisel यूज़ कर सकते हैं? तो हमारा आंसर क्या है? क्रॉस कट chisel, राइट, यह हमारा टाइप्स में आता है। तो क्रॉस कट chisel का यूज़ करते हैं क्या कट करने के लिए? स्क्वायर बॉटम कीवेज का कट करने के लिए। Okay, sixteen question, which type of chisel is used for clearing the sides of grooves? मतलब कौन से chisel के यूज़ करते हैं जो हमारे ग्रुप्स, जो हमारे गड्ढे होते हैं उसके जो साइड होते हैं, राइट, जो हमारे एक गड्ढे है उसका जो साइड होते हैं उसको क्लीन करने के लिए साइड chisel का यूज़ करते हैं हम लोग, ठीक है। आंसर क्या है? Side chisel. Seventeen question, what cutting angle is recommended for the mild steel? अभी किसका बात कर रहा है? ये chisel का ही बात कर रहा है, ये chisel का ही बात कर रहा है। जो हमारा chisel होता है उसमें एंगल होता है, राइट, और उसमें हर मटेरियल का कट करने के लिए एंगल दिया जाता है। तो माइल्ड स्टील, ये जो मटेरियल होगा ना माइल्ड स्टील, तो chisel का एंगल कितना होना चाहिए फ्रेंड्स? 55 degree to 65 degree, right. तो आपको chisel का एंगल और वो एंगल किस मटेरियल को काट सकता है वो आपको याद रखना होगा, ठीक है। तो माइल्ड स्टील को काटने वाला जो chisel होगा उसका एंगल कितना होगा फ्रेंड्स? 55 डिग्री टू 65 डिग्री। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राइट, सभी इंपॉर्टेंट है। Eighteen question, according to what factor a file can be classified? कौन से दो फैक्टर्स होते हैं? दो फैक्टर्स क्या है? यहाँ पे चार फैक्टर्स है। तो आपको पूछ लिया जाएगा जो हमारा फाइल होते हैं, फाइलर होते हैं, राइट, उसको हम क्लासीफाई कौन से फैक्टर से करते हैं? तो इसका चार फैक्टर्स है, right. First one is length, लंबाई से, सेकंड इज सेक्शन, उसका सेक्शन क्या है, third is grade, right, and fourth is cut, कि इसमें कट कौन सा लगे हुए हैं। तो ये चार फैक्टर होते हैं, हम फाइल को क्लासिफाई करते हैं। Understood? Nineteenth question, which grade of file can be used for rough material. मान लेते हैं कि आपका मटेरियल क्या है, एक रफ है, तो रफ को काटने के लिए कौन सा हम लोग ग्रेड का यूज़ करेंगे, राइट। ट्वेंटी टीथ पर इंच, इसको हम बोलते हैं क्या, TPI. Twenty teeth पर इंच का यूज़ करते हैं कौन सा मटेरियल काटने के लिए, रफ मटेरियल अगर होगा ना, अगर रफ मटेरियल है मेरे पास तो कौन सा फाइल यूज़ करेंगे जिसका ट्वेंटी टीथ पर इंच, मतलब एक इंच में मेरा कितना टीथ हो, ट्वेंटी टीथ हो, इसी को हम बोलते हैं twenty teeth per inch, twenty T P I. Understood? Twenty question, okay, for cutting sheet metal thin tubes what TPI of blades should be consider. मतलब ये किसका बात कर रहा है, हैंड हेक्सा का बात कर रहा है, जहाँ पर हैंड हेक्सा में क्या होता है, टीथ होता है, और ये हमारा फ्रेम होता है, और ये हमारा क्या होता है, हैंडल होता है, राइट। तो शीट मेटल को काटने के लिए या फिर थिन ट्यूब्स को काटने के लिए ब्लेड्स का कौन सा टीपीआई हम कंसिडर करते हैं फ्रेंड्स, थर्टी टू टीपीआई। तो ये भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि जो हमारे हैंड हेक्सा ब्लेड होते हैं, राइट, वो शीट मेटल या फिर थिन ट्यूब्स को काटने के लिए कितना टीपीआई होना चाहिए, थर्टी टू टीपीआई होना चाहिए, राइट, तभी हमारा अच्छा से कट पाएँगे। Thirty question, what is the cutting angle of flat drill. Drill क्या होता है फ्रेंड्स, होल को क्रिएट करता है। कोई भी हमारा सरफेस है उस सरफेस में क्या करता है, होल क्रिएट करता है, किसकी मदद से, ड्रिल की मदद से। अब ड्रिल का भी टाइप्स होता है, राइट। तो फ्लैट ड्रिल का कटिंग एंगल कितना होता है friends, ninety degree, right. Flat drill का जो कटिंग एंगल होगा वो नब्बे डिग्री होता है। Thirty one question, what type of reamer is use to cut only one size of hole. Friends reamer क्या होता है, रीमर एक ऐसा टूल है जो पहले से हुआ हुआ एक ड्रिल, जो पहले से अगर कोई होल है उसको फिनिशिंग देता है रीमर। जो हमारा सरफेस फिनिश है वो रीमर ही करता है, या फिर होल को बड़ा करने के लिए हम लोग इसका रीमर का यूज़ करते हैं। रीमर का क्यों यूज़ करते हैं, सरफेस फिनिश कर, फिनिशिंग करने के लिए, ठीक है। तो इसमें क्वेश्चन क्या पूछा है कि कौन सा टाइप रीमर को यूज़ करते हैं हम लोग सिर्फ एक साइज ऑफ होल को कट करने के लिए या फिर फिनिशिंग करने के लिए, राइट। नॉन एडजस्टेबल, राइट। एक हमारा एडजस्टेबल होता है, एक हमारा क्या होता है, नॉन एडजस्टेबल। नॉन एडजस्टेबल का मतलब हम उसका साइज़ को इंक्रीज और डिक्रीज नहीं कर सकते, तो वो क्या करेगा, सिर्फ एक ही साइज ऑफ होल को कट करेगा या फिर सरफेस फिनिश करेगा, राइट।
Thirty two question, which cutting tool is used for cutting internal threads in drilled hole. मतलब कौन सा cutting tool को हम यूज़ करते हैं क्या करने के लिए, कट करने के लिए। Internal threads in drill hole, मतलब पहले से किया हुआ एक होल में हम लोग अंदर में इंटरनल थ्रेड हम कैसे दे सकते हैं, कौन सा टूल का यूज़ करते हैं, हम लोग टैपिंग का यूज़ करते हैं। ठीक, आपने देखा होगा, आपने किया भी होगा वर्कशॉप में, टैप का यूज़ करके हम क्या करते हैं, कोई भी होल में इंटरनल थ्रेड देते हैं। ठीक है friends, thirty three question, what which type of tap has only one thread chamfered. अब देखो ये टाइप्स का, ये टाइप, टाइप का टाइप्स भी याद करना पड़ेगा आपको। ठीक है, टाइप का आप टाइप्स याद कर लो क्या होता है क्या, ठीक है। अब ये कौन सा टाइप का यूज़ करते हैं हम लोग वन थ्रेड चैम्फर्ड करने के लिए, तो इसका आंसर क्या है, प्लग टैप। ठीक है friends, thirty four question, how to calculate the tap drill size. Friends ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आप कैसे कैलकुलेट करोगे एक टैप का ड्रिल साइज, जिसको हम क्या बोलते हैं, टीडीएस बोलते हैं, राइट। कभी-कभी क्वेश्चन पूछा भी जाता है कि what is the full form of TDS, तो इसका फुल फॉर्म क्या होता है, टैप ड्रिल साइज। तो इसको हम कैलकुलेट कैसे कर सकते हैं फ्रेंड्स, टीडीएस का फॉर्मूला होता है आउटसाइड डायमीटर ऑफ टैप। मान लेते हैं कि यह हमारा टैप है, ठीक है, तो ये क्या होगा, इसका आउटसाइड डायमीटर ये हो जाएगा, outside diameter of tap minus two into depth of the thread, ये थ्रेड का डेप्थ कितना जाएगा। तो ये फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद कर लेना। ठीक है, आते हैं हमारे आज के लास्ट क्वेश्चन पे, which tool is used for cutting external threads on roads, on rods और पाइप्स। मतलब अगर मान लेते हैं कि हमारा एक क्या है, पाइप है। अब पाइप में क्या होता है, जब भी हम एक पाइप को कोई चीज़ और में लगाते हैं तो हमारा क्या होता है, एक्सटर्नल थ्रेड भी कहीं कहीं कट किया जाता है। तो कौन सा टूल हम यूज़ करते हैं कट करने के लिए, आंसर क्या है हमारा, die, right. Friends hope you understand all the question. जितने भी क्वेश्चन मैं कराए हूँ इसे प्लीज़ आप याद कर लेना ताकि आपका एग्जाम में आराम से निकाल सकें, राइट। अगर आप इस topic का रिलेटेड वीडियो देखना चाहते हो तो i button पे क्लिक करके आप ज़रूर देख लेना पहले, राइट। ऐसे ही मैं वीडियो हर दिन अपलोड करूँगा आप, ताकि आपका एग्ज़ाम अच्छे से हो और आप अच्छा मार्क्स लेकर आओ, right. Hope you understand all the things. Like subscribe कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि आने वाले वीडियोस को नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। अगर नहीं करोगे तो नहीं मिलेगा, ठीक है, इसलिए मैं बोलता हूँ सब्सक्राइब करने के लिए। Okay friends, hope you understand all the things. Please like अगर आपको सब कुछ समझ आया तो, और हाँ कमेंट्स भी करना अगर आपको ये वीडियो में और कुछ चेंजेस लाना हो या फिर कुछ और topic चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करना, ठीक है। Thank you friends to all.